यहाँ पे पहली बार मैंने देखा है कि हजारों बब्बर शेर एक साथ बैठे हुए हैं।
Namaskar Doston, ये दो तस्वीरें देखिए। एक तरफ Rahul Gandhi स्कूटी पर बैठकर जा रहे हैं, दूसरी तरफ जन सैलाब है जो Rahul Gandhi के लिए यहाँ पर उमड़ा हुआ है। एक तस्वीर में Rahul ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो जनता के साथ हैं, जनता के लिए मौजूद हैं और जनता के ही नेता हैं। दूसरी तरफ Rahul को देखने के लिए जिस तरह की भीड़ उमड़ी है, उससे जनता ये साबित कर रही है कि कहीं ना कहीं राजस्थान के लोगों का विश्वास Rahul Gandhi पर अभी भी बरकरार है। इसलिए सोशल मीडिया पर कांग्रेस फिर से ट्रेंड हो रहा है। दोस्तों, कांग्रेस नेता Rahul Gandhi की जयपुर की सड़कों पर स्कूटी से घूमते ये तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। स्कूटी एक स्टूडेंट चला रही है और Rahul Gandhi स्कूटी की बैक सीट पर बैठे हुए हैं। उन्होंने हेलमेट भी पहना हुआ है। इस दौरान Rahul Gandhi की एक झलक के लिए जयपुर की सड़कों पर काफी भीड़ जमा हो गई है, जिसकी वजह से Rahul की सुरक्षा में तैनात सुरक्षा कर्मियों को काफी दिक्कत हो रही है, लेकिन इसके बावजूद उनके साथ साथ सुरक्षाकर्मी चल रहे हैं। Rahul शहर के महारानी कॉलेज से स्कूटी पर रवाना हुए थे। बड़ी संख्या में कांग्रेस कार्यकर्ता और मीडिया कर्मी उनके साथ इस अंदाज को अपने कैमरे में कैप्चर करने के लिए दौड़ रहे थे, इस कोशिश में पीछे पीछे जुटे हुए थे। दोस्तों, जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहे हैं, वैसे वैसे Rahul Gandhi का जनसंपर्क और ज्यादा मजबूत होता जा रहा है और इसके लिए Rahul खुद भी बहुत मेहनत कर रहे हैं। खुद को साबित करने के लिए वो जनता के बीच में जा रहे हैं। कभी सर पर सूटकेस रखकर कुली का काम करने वालों की तकलीफ समझने के लिए रेलवे स्टेशन पहुंच रहे हैं, कभी साइकिल मार्केट पहुंचकर वहां पर काम करने वाले मैकेनिक्स के साथ बैठकर उनका काम समझ रहे हैं, कभी ट्रक ड्राइवर्स से मिल रहे हैं, कभी रामेश्वर जैसे सब्जी विक्रेता के साथ अपने घर पर अपने घर की डाइनिंग टेबल पर बैठ करके खाना खा रहे हैं और उनकी दुख तकलीफों को समझ रहे हैं। कभी-कभी किसानों से मिलने जा रहे हैं, कभी मार्केट में काम करने वालों से भी मिल रहे हैं, कभी बैलगाड़ी पर यात्रा कर रहे हैं तो कभी स्कूटी पर किसी डिलीवरी बॉय के साथ में घूम रहे हैं। और अब एक बार फिर से उसी अंदाज में Rahul एक छात्रा के साथ दिखे तो लोग कहने लगे कि राजस्थान में जननायक का जलवा बरकरार है। वैसे दोस्तों, ये सब किसी स्टूडियो की शूटिंग नहीं है, ना ही कोई ड्रामा है। ये एक नेता की जद्दोजहद है कि वो आम लोगों के जीवन को समझ पाए, उनकी तकलीफों को जान पाए और उनको हौसला दे सके कि कोई उनकी बातों को सुनने के लिए यहाँ पर मौजूद है, ना कि केवल अपनी मन की बात कहने के लिए यहाँ खड़ा हुआ है। ऐसी ही भीड़ दोस्तों तेलंगाना में Rahul Gandhi की यात्रा में भी देखने को मिली थी, जिसे देखकर भाजपा की घबराहट बढ़ गई थी। दोस्तों, यहां से जब वो पार्टी कार्यालय पहुंचे तो कार्यकर्ताओं के सामने उनका संबोधन हुआ और इस संबोधन में लाखों की संख्या में कार्यकर्ता और जनता मौजूद थी। लोग यहां Rahul को देखने के लिए आए थे, उन्हें सुनने के लिए आए थे। प्रतीक सिंह ने इसकी एक वीडियो भी शेयर की है। इसमें Rahul Gandhi के भाषण के दौरान सामने लाखों लोगों की भीड़ दिखाई दे रही है। हर तरफ भीड़ ही भीड़ है, एक भी कुर्सी खाली नहीं है।
जहां तक नजर डालो सिर्फ लोग ही लोग नजर आ रहे हैं। इस वीडियो के साथ में लिखा हुआ है कि आज राजस्थान के कोने-कोने से जयपुर आए लोगों का हार्दिक आभार। लोगों का हुजूम बता रहा है कि राजस्थान में फिर से कांग्रेस की सरकार बनेगी। दोस्तों, Rahul Gandhi जयपुर में कांग्रेस के नए मुख्यालय भवन का शिलान्यास करने पहुंचे थे। उनके साथ कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे भी थे। जयपुर में कांग्रेस के नए हेडक्वार्टर बिल्डिंग का शिलान्यास किया गया है। यहाँ उन्होंने महिला आरक्षण बिल पर भी बात की। Rahul ने कहा कि ये चाहते हैं कि महिला आरक्षण बिल 10 साल बाद लागू हो, यानी कि सरकार चाहती है कि ये बिल 10 साल बाद लागू हो, लेकिन हम चाहते हैं कि इसे आज ही लागू किया जाए। इससे ठीक पहले Rahul Gandhi जयपुर की सड़कों पर एक महिला के साथ स्कूटी का सफर करके ये संदेश देने में भी कामयाब हुए कि वो महिलाओं के हक के लिए, उन्हें आगे बढ़ाने के लिए उनके साथ खड़े हुए हैं और उनके साथ चल रहे हैं। दोस्तों, कोई भी अच्छा राजा, अच्छा शासक तभी बन सकता है जब वो अपनी प्रजा के बीच जाकर उनकी जरूरतों को समझ सके, और Rahul ये सब करके इन कोशिशों में कामयाब भी होते हुए नजर आ रहे हैं। अब ये कितने कामयाब हुए हैं ये आने वाले राजस्थान चुनाव में और 2024 के लोकसभा चुनाव में साबित भी हो जाएगा। आपको क्या लगता है, हमें कमेंट सेक्शन में अपनी राय लिखकर बताइए। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम फरीन अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।